आयोध्या कस्मीर में धारा 370 हटाए जाने पर बीजेपी द्वारा आयोजित रास्ट्री एक तभियार एक रास्ट एक सम्मिधान जन जागर में केंवरी राज्यमंत्री अर्जुन राम मेगवाल आज आयोध्या पहुंचे थे जहां उन्होंने राम मंदिर पर बोलते हुए कहा है कि आयोध्या के लिए अच्छी खबर आने वाली है मामला सुप्रीम कोट में है सुनवाई भी हो रही है आयोध्या के लिए एक अच्छी खबर आएगी वहीं CGI में भी यह कह दिया है कि 18 अक्टूबर सुनवाई करेंगे फिर फैसला आएगा वही राज्यमंत्री में वालत के सरकार में जम्बू कश्मीर में धारा 370 हटाये जाने के लाप पर विजेपी पूरे देश में 73 जगों पर भाश्पा आयोजित कर रही है लोगों को धारा 370 हटाने को लेकर जागरुक भी रहे वहीं भाश्पा के सान सत्वे धायागवा प्रभूत जन रहे एक समविधान जन जाकन सहर के कोहिनोट पैलेस में अयुजित किया गया इस समंद में कहा है किभी 18 तारीक तारा 370 हटने के बाद भारती जनता पार्टी ने तै किया कि हम पूरे देश में एक जन जागरन अभियान चलाएंगे और 370 इस्थानों पर ऐसे हम कारिकरम करेंगे जिसमें पार्टी के भी लोग हों प्रभूत जन भी हों और इसका बैक किस तरह से तेजी से हो सकता है इसके बारे में जानकारी देना यहीं एक देशिये भारती जनता पार्टी ने लियार इसको देशिये में हम मुझे लगता है कि आज के इस कारिकरम से मुझे लगता है कि बहुत सफल हुए है इसकी ज़रूर देखिए आजकल क्या है कि तीन त पर बारों में कई बार के चीजें के चीजें रहे जाते हैं सब्सक्राइब आजाता है अब जैसे मेला मोर्चा ने आप अब अब भुटू खेंचा लाइक लिए यह एक राष्ट एक समिधान राष्टी एक ता पर्व भारती चलता बार्टी मना रही हूं उसके लिए तो हर जगे हर जगे पहुंचना चीए ना ती 370 कितना मैंत पूर्टा देश के लिए यह